पांच राज्यों में विधानसभा चुनावों से पहले C votar के एक ओपिनियन पोल में कांग्रेस को राजस्थान में 145 सीटों के साथ भारी बहुमत और मध्य प्रदेश में साधारण बहुमत मिलने का पूर्वानुमान जताया गया है। Centre for Voting Opinions and Trends in Election Research ने नवंबर के दूसरे सप्ताह में अपने सर्वेक्षणों में तेलंगाना में कांग्रेस तेदेपा को चौंसठ सीटों के साथ स्पष्ट बहुमत मिलने की संभावना जताई है और छत्तीसगढ़ में कड़े मुकाबले की बात कही है, जहां Bhajpa थोड़ी आगे रह सकती है। छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, मिजोरम, राजस्थान और तेलंगाना में चुनाव 12 नवंबर से 7 दिसंबर के बीच होंगे और मतगणना 11 दिसंबर को होगी। राजस्थान के सर्वे में Bhajpa को केवल 45 सीटें मिलने की भविष्यवाणी की गई है। Bhajpa को केवल उनचालीस दशमलव सात प्रतिशत वोट मिलने का पूर्वानुमान जताया गया, जबकि कांग्रेस को सैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत वोट मिलने की बात कही गई है। मध्य प्रदेश में C votar के पोल में Bhajpa को 107 सीट मिलने का पूर्वानुमान जताया गया। यहां कांग्रेस को 116 सीटों के साथ साधारण बहुमत मिलने की बात कही गई है। छत्तीसगढ़ में कड़ी टक्कर का पूर्वानुमान जताते हुए C votar के सर्वे में कांग्रेस को इकतालीस सीटें और Bhajpa को तैंतालीस सीटें मिलने की संभावना व्यक्त की गई है। C votar ने दावा किया कि CNX के पोल में राजस्थान में कांग्रेस को 115 सीटें और Bhajpa को 75 सीटें मिलने की बात कही गई। वहीं CSDS के सर्वे में कांग्रेस को 110 सीटें और Bhajpa को चौरासी सीटें मिलने की संभावना जताई गई है। सी फोर के सर्वे में कांग्रेस को 130 और Bhajpa को पैंसठ सीटें मिलने का पूर्वानुमान जताया गया है। C votar के अनुसार CNX के सर्वे में मध्य प्रदेश में Bhajpa को 122 सीटें और कांग्रेस को पंचानवे सीटें मिलने का दावा किया गया है। CSDS ने यहां Bhajpa को 116 और कांग्रेस को 105 सीटें मिलने की संभावना जताई है। छत्तीसगढ़ में CNX ने Bhajpa को 50 तो कांग्रेस को 30 और अन्य को 10, वहीं CSDS ने Bhajpa को छप्पन, कांग्रेस को 25 और अन्य को 9 सीटें मिलने की संभावना व्यक्त की है। कांग्रेस के मुख्य प्रवक्ता Randip surjewala ने कहा कि C votar का सर्वे प्रशंसनीय और रोचक है और जमीन पर हालात ऐसे हैं कि छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, राजस्थान और तेलंगाना में भी पार्टी जबरदस्त तरीके से जीत रही है। Bhajpa प्रवक्ता Vijay sonkar sastri ने सर्वेक्षणों को खारिज करते हुए कहा कि उनकी पार्टी न केवल अपने शासन वाले तीनों राज्यों में फिर से सरकार बनाएगी, बल्कि तेलंगाना तथा मिजोरम में भी सत्तारूढ़ गठबंधन का हिस्सा होगी।